विल्कम बैक तो माई चानल इजीब्रीजी तो फ्रेंट्स आज मैं लेकर आई हूँ एक वीडियो जिसमें आपको बताने वाली हूँ Sunset Cruise के बारे में Yes friends Goa में जो Sunset Cruise होता है उसकी information में आपको दूँगी उसके लावा में आपको बताऊंगी कि Casino और इसमें क्या difference है और अगर आप budget option ट्राइ करना चाहते हैं And you want to enjoy the cruise तो यह आपके लिए एक दम perfect होने वाला है So basically यह आपको मिलने वाला है गोवा की capital city पंजी में पंजी में पूरा casinos and cruises का hub है So अगर आपका मन है Casinos वगएरा देखने का या cruise का तो आप पहुंच जाएए पंजी और आपको मिल जाएंगे बहुत सारे cruises के option और फिर इससे पहले मैं casino का अलरड़ी वीडियो अप्लोड कर चुकी हूँ जो मैंने विजट किया था तो अगर आप वो देखना चाहें तो आप भी देख सकते हैं जैसे ही आप पंजी पहुंचेंगे आपको अपने आप agents मिल जाएंगे जो आपको guide करेंगे कि आप casino तक कैसे पहुंच सकते हैं या cruise कैसे जा सकते हैं तो हम लोग भी agent के तुरू यहां पर आएं हैं और हम लोग ने फर्स्ट आफ आफ आल पार्किंग स्पेस में लेके जा रहे हैं यह हमको तो हम लोग अपनी फूर वीलर से आएं तो हम लोग को पार्किंग की तरह होती ही तो वी आप दूएंगे और उसमें क्या है उनके prizes difference रहेंगे क्योंकि उनका differences रहेगा कुछ activities में या फिर उनका जो cruise है वो छोटा रहेगा बड़ा रहेगा या फिर कुछ उसके different facilities रहेंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इन्होंने पूरा description दिया हुआ है कि sunset cruise में क्या है उसके साथ ही यहाँ पर फ्रेंच dinner party cruise होता है अगर आप चाहें तो सिर्फ sunset cruise opt कर सकते हैं या चाहें तो dinner party cruise कर सकते हैं अब मैं price की बात बता दू फ्रेंच so mostly सारे sunset cruise का price है 500 rupees और अगर आप लोग dinner buffet लेते हैं उसमें तो उसका price होने वाला है 1500 rupees so friends उसके साथ हमें क्या देखने को मिलने वाला है वो मैं अभी आपको इस वीडियो में बता दूँगी so we choose the paradise cruise which is one of the best cruises so आप भी accordingly आप decide कर सकते हैं और यह एक हमारा waiting area है जब हमारा दूसरा cruise खातम हो जाएगा फिनिश हो जाएगा उसका timing जो भी है then only we can board that cruise so friends अभी हम लोग जाने ही वाले है so friends we took the 500 rupees वाला ticket जिसमें dinner buffet included नहीं है क्योंकि last night only we enjoyed the casinos and dinner buffet so इस बार हम लोग interested नहीं थे so इसमें बाकी सब कुछ हमें देखने को मिल जाएगा like the sunset, beautiful sunset, the activities, the folk, cultural, dance वो सब कुछ इसमें inclusive है उसके लावा if we want तो we can pay and get the snacking option there so वो अंदर जैसी में आपको जाऊंगी तो दिखाऊंगी so friends the cruise is here paradise cruise is here and it is ready for boarding अभी हम लोग जा रहे हैं बोट करने के लिए so friends you can see कि कि कितना properly यह लोग locate कर देते हैं and platform भी बना हुआ है easily availability के लिए so friends अभी हम लोग आ चुके हैं cruise के अंदर and you can see the structure यहां पर properly stairs है अब बात करती हूं decks की तो यहां पर multiple decks हैं it has two floors the lower floor and the upper floor and उसके बाद एक open deck floor भी है so हम लोग basically middle floor में जा रहे हमें लगा कि वहां से जादा अच्छा view आएगा so friends this is how we are boarding and आप देख सकते हैं so basically जो लोग वाला है उसमें fully AC लगा हुआ है so we were not interested at that point of time क्यूंकि हम लोग sunset का view enjoy करना चाहते थे with natural air so अभी हम लोगों ने वो जो middle वाला option है वो चूज किया है तो हम लोग वहां पर ही अभी जा रहे है so stairs properly arranged है और अभी हम लोग पहुँच चुके है you can see the decor the aesthetic कितना beautiful है अभी सब लोग 1-1 आ रहे है जैसे मैंने बता है पे करके हम लोग ले सकते हैं so these are the basically bar counter और यहां पर कुछ-कुछ snacks की option है वो भी हम लोग पे करके ले सकते हैं so अभी सब लोग comfortable हो रहे हैं उसके seating arrangement में उसके बाद जो cruise है वो start होगा and the activities will start so अभी pass में आप देख सकते हैं यह दूसरा cruise है जिसकी boarding हो चुकी and it is ready to start so बहुत ही हम लोग excited है thrilled है इसके लिए क्योंकि sunset हो चुका है already and अभी night का time है and इतना beautiful view लग रहा है मैं तो suggest करूंगे कि अगर आप गोवा आ रहे हैं तो एक बर इस cruise का enjoy जरूर कीजेगा उसके साथ ही casino भी बहुत ही हम लोग ने तो enjoy किया तो अगर आपके पास time है so you can enjoy these two things मतलब I definitely recommend so friends अभी हम लोग properly sitting arrangement ले चुके हैं और बाकी का crowd भी आ रहा है once everything will settle down the cruise will start and we will enjoy the beautiful journey अपर का जो ब्रिज है वो भी बहुत ही प्यार है मुझे तो वर्ली सी फेस की आद दिला रहा है जो की Mumbai में है and I really love that and यह आप व्यू देख रहे हैं जो बाजुवाला cruise है वो भी start हो चुका है and it is looking damn beautiful and I am so excited क्योंकि हमारा भी ऐसा ही होने वाला and we are also going to enjoy so much उसके अलावा यहाँ पर DJ भी है so we are going to perform the dance there's a couple dance family dance and you can really really enjoy so friends हमारा cruise up start हो चुका है and you look at the cultural and the folk dance कितना beautiful है so basically I think यह रिप्रेजेंट कर रहे हैं क्योंकि हापर बहुत सारे fishers होते हैं तो उसी community का dance है so really really बहुत ही beautiful है so it's a couple dance and बहुत ही मजा आ रहा है हम लोगों को तो उसके साथ हम लोग भी बहुत fun कर रहे है क्योंकि आपको यहाँ पर go and dance देखने को मिल रहा है so that's a really beautiful thing अभी इनको जॉइन कर रहे है इनके partner and it was really really very beautiful and different ऐसा वाला cultural folk dance तो मैंने नहीं देखा था and it is like a go and style dance so yes you will also get the rhythm of this बहुत मजा रहा था उसके अलवा यह पर सिर्फ एक performance नहीं है multiple three four performance है so वो भी one by one होंगे mean wild यहाँ पर DJ performance भी होगा so वो भी हम लोग भी enjoy करने वाले है so totally I can see कि अगर यहाँ यह क्रूज लेते हैं 500 रुपीज वाला बोर करते है beautiful view बहुत ही मजा आ रहा है so friends आपको बता दूँ कि सारे डेक्स पर same ही performance same ही performance होने वाला है so just timing different रहेगा and अभी I think हमारा DJ स्टार्ट होगा and we the crowd will enjoy here so this is how it started and everyone is enjoying so much here यह हर किसी को मजा आता है like cruise हो इतना beautiful view हो बहुत ही बड़ीया Bollywood songs चल रहे हूँ what else you want so हम लोगों ने बहुत बहुत मजा किया पूरे crowd ने बहुत मजा किया like it's a family crew so इतना मजा कर रहे है like everyone was enjoying so much like we were all vibing together इतना मजा आया उसके लब कुछ games भी इनोंने अरेंज किया so let's see what what happens सामने आप देख सकते की casinos भी आपको देखने को मिल जाएगा क्योंकि यह वही जगे जागे जहां पर casinos be situated so आपको दूर से आपर casinos भी देखने को मिल जाएंगे and panji में जो night view है वो पूरा different होता है like अगर आप afternoon में आएंगे so you will get a different view and night view is very very different क्योंकि जो lightings वगरा रहती है वो बहुत ही प्यारी लगती है so that's how you can see there are so many famous casinos you can see from here time for next performance I guess to view हम लोग अभी enjoy करते जा रहे है और इसी के साथ हम लोग वेट कर रहे है next performance का आप देख सकते हैं यह बहुत ही बड़ा casino I think Big Daddy casino है जो कि यहां का most famous and most biggest casino है आप ट्राइ कर सकते हैं अगर कभी आए तो हम लोग तो दूसरे casino में गए थे so here started the next performance बहुत ही बड़िया performance है यह भी energy लोग की सुपर्पती और यह जो इनका कल्चरल फोग लांस था हम लोग को बहुत ही इंट्रस्टिंग लग रहा था definitely क्योंकि हम लोग फर्स ताइम देख रहे थे here in Goa मैं पहले भी गवाई हूँ बट फर फर्स तैम आई तो इस संसेट क्रूस और यह थे वन अफ देख सकते हैं यह बार काउंटर जैसे मैं नहीं बता है तो whatever you want you can pay and take it काफी limited options थे but definitely the cruise is just for one one and half hour so that is extremely okay for that and here comes the time for our third performance इसमें लोग का costume change हो गया था and the performance was very very nice you can see इसमें भी बहुत बढ़िया सिंग था बहुत ही मजा आरा था so definitely हम लोग ने था बहुत नजोई किया क्योंकि और क्या ही चाहिए हम लोग को एक beautiful सा time spend करने को मिला so this is how i can say the cruise was so my recommendation is like if you are coming to goa you can definitely take it and if you are interested in the dinner also then you have to pay 1500 rupees and if you are not interested in dinner then you just pay the 500 rupees and enjoy all the beautiful things अभी डिनर कहां पे होता है अपर डेक में होता है mostly so वहां पर भी में परफोर्मंस जब एंड हो जाएगा वहां पर आप लोग को लेके चलूंगी and you will see so वह आपको एक बहुत ही best option देखने को मिल जाएगा and I think dinner cruise का time जो है वो थोड़ा सा late होता है 8.39 होता है but बाकी सारा ज अभी DJs आते हैं different DJs आते है so it's as per your luck कि उस ताम पे कॉन आया है अभी मैं जारी हूं अपर डेक की तरफ जहां पर डिनर का arrangement होता है so you can see यहां पर पुरा डिनर बुफे लगेगा and this is the upper deck floor यहां पर कितना प्यार आव आ रहा है so you can see moonrise भी हो रहा है and it was really looking extremely beautiful you can see arrangements वगेरा भी यहां पर भी आपको सब performance बगरा देखनों को मिल जाएगा so just the difference is about the money 500 and 1500 whatever option you want you can choose so friends यह था मेरे आज का reviews and the beautiful video I hope you all like it अगर आपको यह video useful and informative लगाओ so please do like the video share it with your friends and subscribe to my channel easy breezy मैं ऐसे ही आपके लिए interesting and useful content लाती रहोंगी और मैं जहां भी घूमने चाती हूं उसका मैंने एक playlist बना रखा है vlogs के नाम से so you can definitely check out this and मिलती हो अपने अगले वीडियो के साथ live easy be breezy